मुझे तो अब तक यकीन नहीं हो रहा कि बंटी को एंवायर्मेंटल साइंस की ऐसे राइटिंग के लिए इनाम दिया गया है हाँ, यकीन तो नहीं होता, पर पिछले कुछ दिनों में बंटी काफी बदल गया है हमारे बंटी में एंवायर्मेंट को लेकर गजब की जागरूपता आई है और इसे अप्रिशियेट भी किया जाना चाहिए रिंकी, ये सब कुछ तुम्हारी और दादाजी की वज़े से हुआ है वरना ये बंटी तो बिल्कुल नालायक था इसको बोलती थी कि कुडा फेक आओ तो ये दर्वाजे से ही कुडा ऐसे उचालता था जैसे ओलमपिक में खिलाडी गोला फेकते हैं ब्रश करते वग पानी का नव यो खुला छोड़ देता था जैसे अपने आप बंद हो जाएगा मधुमक्की के छट्ते तोड़ना हर मैने नए नए कपड़े खरीता जंक पुड़ खाना यही इसका काम था लेकिन जब से आप लोगों ने इसे अच्छी बाते सिखाई है यह तो इको वारियर बनने का कोई मौका नहीं छोड़ता वरना इसका मन तो शरारतों में ही लगा रहता था वाकई बहुत खोशी की बात है लेकिन बंटी तुमने ऐसे में लिखा क्या था हाँ हाँ हमें भी बताओ अरे वही सब बाते जो तुमने और दादा जी ने मुझे बताई थी जैसे कि पृत्वी में पानी की लगातार कमी हो रही है और ये हम सब की लापरवाई का नतिजा है पर अगर हम लोग अपने घर के नलों में एरेटर लगा ले तो हम 40% पानी बचा सकते हैं और सीफ पानी ही नहीं हमें पृत्वी पर बढ़ रहे कुडे को भी रोकना होगा जैसे इस्तमाल के बाद प्लास्टिक पैक को यहाँ वहाँ ना फेक कर उसे दूबारा यूज करें या फिर कपड़े का बैग यूज करें रेस्टोरेंट में उतना ही ओडर करें जितने की भूख हो और अगर तब भी खाना बच जाए तो घर के लिए पैक करा ले या फिर किसी जरुवत मंद को दे जितना हो सके हम और्गेनिक चीजों का इस्तमाल करें जिसमें केमिकल वगेरा ना हो ये ना सिफ पानी के लिए बलकि सेहत के लिए भी खराब होते हैं कपडों की खरीदारी सोच समझ कर करें क्यूंकि कपडों के बनने में काफी पानी इस्तमाल होता है और हाँ सोलर एनरजी का बरपूर प्रयोक करें ताकि हम एक महतर दुनिया बना सकें वाह मेरे बन्टो शाबबाश कमाल कर दिया पर ये सब आप दोनों ने ही इसे समझाया वरना हर तीसरे दिन कोई घर आकर शिकायत करता कि बन्टी ने घर का काच तोड़ दिया कोई कहता बन्टी ने मेरे स्कूटर की हवा निकाल दी मैं हमेशा से जानता था कि मैं कुछ बड़ा करके दिखाऊंगा अब मम्मी जल्ली से थोड़े पकोड़े तयार कर दो आज मेरे कमरे में हमारे नेचर्स क्लब की पहली मीटिंग है और मैं उसकी प्रेजिडेंट हूँ और बल्ली हमारा मैसकॉट और मैं प्रेजिडेंट है